हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो shopping से रिलेटेड है। वीडियो के होंगे दो पार्ट्स, क्योंकि वीडियो हो जानी है बहुत लंबी तो मैंने सोचा चले इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं ताकि आप भी अच्छे से इसको देख सको। तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो कर लें, और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर लाजमी करिएगा। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे स्किन केयर की चीज़ों की। तो मुझे instagram पर बहुत सी लड़कियों के डीएम्स आते हैं कि प्लीज़ हमारी स्किन के मुताबिक आप प्रोडक्ट हमें रिकमेंड करें। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए, आपने इसको स्किप किए बगैर देखना है और अपनी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना है। सो सबसे पहले मेरे हाथ में जो प्रोडक्ट है वो है lorial paris की revitalift laser सीरम। जिन गर्ल्स की एज थर्टी प्लस है वो इसे मॉर्निंग में यूज़ करें। ये इंस्टेंटली आपके फेस कम्प्लेक्शन को प्लम करती है, फाइन लाइंस को ख़त्म करती है, जिसे हम आम ज़ुबान में झुर्रियाँ भी कहते हैं। आप चंद ही दिनों में फ़ील करेंगे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइटन अप और स्मूथ होती जा रही है। प्राइस इसकी जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ से देख लेना। और अप्लाई करने पे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थिक है, लेकिन अप्लाई करने के बाद ये बिल्कुल भी फेस पे महसूस नहीं होती। चंद ही दिनों में आप इसका फ़र्क ख़ुद महसूस करेंगे। सो मेरे लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद है और ये सेकंड बॉटल है मेरी। इसके बाद मैं लेके आई हूँ गार्नियर डायलिल का S P F fifty sunscreen spray, और इसको आपने अपनी बॉडी पे अप्लाई करना है जब भी आपने घर से बाहर निकलना है। सो मैं ये नीनियोस वाला ले आई हूँ, यानी कि बच्चों वाला ले आई हूँ गलती से, बट चलें कोई बात नहीं, अब इसको यूज़ करना पड़ेगा। साथ में है ये अल्ट्रा सुआवे शैम्पू। जिन लड़कियों के बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं वो इसको यूज़ करें। आ, इसमें केमिकल्स बहुत ज़्यादा कम होते हैं क्योंकि ये बच्चों का शैम्पू है, तो इसको यूज़ करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपके बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे, ठीक है। और अगर प्राइस की बात करें तो वो सारी जितनी भी प्रोडक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी उनकी प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आपने वहाँ पे इसको चेक करना है। अब हम इसकी कंसिस्टेंसी को चेक करते हैं तो ये मिल्की कंसिस्टेंसी में है और इसको अप्लाई करने के बाद बिल्कुल स्मूथ एंड शाइनी लगती है स्किन के ऊपर। ऑल डे आपकी स्किन चमकती दमकती रहेगी और यूवी रेज से भी आपको बचत मिलेगी, ठीक है। उसके बाद ये गार्नियर का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ये भी ले लें। जिन लड़कियों की प्रॉब्लम है, मुझे बहुत सारी लड़कियां instagram पे डीएम्स करती हैं कि प्लीज़ बता दें अच्छा शैम्पू, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लें। इसके बाद मैं लेके आई हूँ दो तरह के रेज़र्स, एक है फेस रेज़र और दूसरा है बॉडी रेज़र। फेस रेज़र बहुत सी लड़कियों का वहम है, इसको यूज़ करने के बाद आपके फेस पे बाल बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये डिपेंड करता है आपके हार्मोन्स पे। अगर आपके हार्मोन्स बिगड़े हुए हैं तो ऑलरेडी आपके फेस पे बा, बाल बहुत ज़्यादा होंगे। सो अपने हार्मोन्स का ट्रीट कीजिए। दूसरा है बॉडी रेजर्स, और इसको आप लेग्स पे और आर्म्स वगैरह पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये दो तरह के रेज़र हैं।
प्राइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड है ये केरा वे के, ये मुझे फ्री में मिले हैं एक्चुअली। मैं जा रही थी कहीं पे तो रास्ते में उन्होंने डिस्काउंट लगाया हुआ था चीज़ों पे और साथ में ये कुछ फ्री गुडीज़ दे रहे थे वो साथ में। तो ये छोटी छोटी चीज़ें मिली हैं। ये है केरा वे का फेशियल मॉइस्चराइजिंग लोशन। इसके बारे में बहुत ज़्यादा सुना है, सो इसको यूज़ करूँगी। अगर अच्छा लगा तो इसकी बड़ी बॉटल भी परचेज़ करूँगी। ये है केरावे का हाइड्रेटिंग क्लिनज़र, इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा सुना है और जिन लड़कियों को एक्नी का प्रॉब्लम है वो इसको यूज़ करें। और ये उनका कॉन्टैक्ट है जहाँ पे ये चीज़ें डिस्काउंट पे लगी हैं और साथ में मॉइस्चराइजिंग क्रीम है ये। और dry to for very dry skin है, यानी कि जिनकी स्किन एक्स्ट्रा ड्राई है वो इसको यूज़ करें। साथ में है ये विची का शैम्पू और ये एंटी डेंड्रफ है, ईची स्कैल्प्स के लिए है, नॉर्मल टू ऑयली हेयर्स के लिए। इसको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा कि इसका कितना फ़ायदा है। इसके बाद मैंने लिया है पेटिट मेसन का face mist mist my face. ये विटामिन सी का फेस मिस्ट है और इसकी काफ़ी सारी चीज़ें मैंने परचेज़ की हुई हैं। मुझे इतना ज़्यादा ये ब्रांड पसंद है, इसका मॉइस्चराइज़र, इसकी हर चीज़ मुझे बहुत पसंद है। सो ये फेस मिस्ट है, इसके साथ ये स्प्रे है। आपने makeup करने से पहले यहाँ पे स्किन केयर में इसको ऐड कर लें। makeup करने से पहले भी आप इसको फेस पे मिस्ट कर सकते हैं। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये फेस को ब्राइटन अप करने में मदद देता है। आप इसको ज़रूर शामिल करें अपनी स्किन केयर में। किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं, लाजमी नहीं आप इसी का लें। ये मेरे पास हैंड नेल्स क्रीम है इसकी, पेटिट मेसन की, और इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा थिक है। ऑल डे आपके हैंड्स को मॉइस्चराइज रखती है और फ्रेगरेंस तो कमाल की है। इसके बाद मैं लेके आई हूँ टेक्निक का लुमिनस प्राइमर। इसमें ऐड है विटामिन सी, जो कि आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने के साथ साथ आपके makeup को ग्लोई बनाएगा। ये एक ट्यूब बॉटल में आता है, इसके ऊपर एक पंप है, इसको अप्लाई करके देख लेते हैं। काफ़ी ग्लोई इफेक्ट दे रहा है। आपने इसको हाईलाइट पॉइंट्स पे अप्लाई करना है, उसके ऊपर जब आप बेस करेंगे तो आपकी base all the day glowy नज़र आएगी। जिन लड़कियों ने instagram पे पूछा था कि आपकी कौन सी बेस हम यूज़ करें, तो आप जो भी बेस यूज़ करेंगे उसके नीचे जब आप ये वाला प्राइमर यूज़ करेंगे तो वो ऑल द डे ग्लोई नज़र आएगी। और अगर आप लोग कोई medium light to medium coverage foundation चाहते हैं तो ये है रिमल की है ये मैट परफेक्शन foundation. ये मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है कि ये मेरी दूसरी बॉटल है और मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ नॉर्मल डेज़ में, जब भी मैंने कहीं पे वीकेंड पे बाहर जाना होता है लंच वगैरह के लिए तो मैं इसको ज़रूर यूज़ करती हूँ। तो खोल के मैं आपको अप्लाई करके बताती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी।
इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा रनी है। आप इसको अप्लाई करेंगे और इसके बाद जब आप ब्लेंड करेंगे तो ये बिल्डेबल है। आप अगर फुल कवरेज चाहते हैं तो इसका सेकंड कोट जब आप अप्लाई करेंगे तो ये फुल कवरेज बन जाएगी। और खुदारा वाइट फाउंडेशन ना लिया करें अपनी स्किन से आगे जाके आइवरी शेड और ये लाइट शेड मत लिया करें, ये आपकी स्किन को ग्रे बनाते हैं, आपकी बेस को ग्रे बनाते हैं। हमेशा अपनी फेस के अकॉर्डिंग ही शेड लिया करें। इसमें ऐड है spf20 जो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, सन प्रोटेक्शन देता है आपको। और इसका शेड जो है ये है जी न्यूड, न्यूड शेड में है ये। आगे चल के बहुत सारा makeup आप लोगों को दिखाने वाली हूँ जो आप मुझे डीएम्स में पूछते रहते हो फाउंडेशन makeup के बारे में, तो वीडियो का दूसरा पार्ट देखना नहीं भूलना। तो चलिए दूसरे पार्ट की तरफ चलते हैं। बाय।